तलाग के बाद पहली बार नताशा ने की सारी हदे पार पांडिया को मुझ रडाते लुटाया इस लड़के पर प्यार देखती रह गई मिस्टरी गरल इशान किशन ने काट दिया सोचल मेडिया पर गज़र एक्ट्रेस अनन्या पांडिया को फैंस ने सुनाया पांडिया को देखकर गुसा आया एक तस्वीर ने मचाया ऐसा तहल का भावी पंकुडी शर्मा भी हो गई है रान हार्दिक की जिंदगी में आया फिर से तूफान टीम इनिया के गबर जैसा हुआ हार्दिक पांडिया का हाल क्या मिस्ट्री गर्ल ने भी छोड़ दिया पांडिया का साथ उठने लगे क्रिकट जगत पे सवाल सामने आई चौकाने वाली पांडिया की तस्वीरे इधर पांडिया अनन्या के रिष्टों ने इंटरनेट का पारा चड़ाया हुआ था कि उधर नताशा को लेकर ऐसी ख़बर सामने आई जिसने पांडिया एंट फैमिली के होश उड़ा दिये इशान किशन देखते रह गए नताशा अब किसी और के साथ इश्ट लड़ा रही है जिसका खुलासा होने के बाद पांडिया को बेटे की चिंता सताने लगे इतना ही नहीं अब भावी पंखुडी शर्मा से मिस्टरी गर्ल को लेकर पांडिया से बात किये जिसने हर किसी को हैरान कर दिया है जिसके बारे में आपको आगे बताएंगे लेकिन उससे पहले ये बता दे कि नताशा आप किसी और के इश्ट में पढ़ गई है दरसल नताशा लगातार इंस्टाग्राम पर तस्वीरे शेयर करती रही है पर अब जो नताशा ने पोस्ट शेयर किया है उसे बढ़कर पूरे सोशल मीडिया पर तहलका मचा हुआ है कहा जा रहा है कि नताशा की जिन्दगी में नया प्यार आ गया है नताशा ने अपने प्यार का इसहार पूरी दुनिया के सामने किया आपको बता दे नताशा ने पोस्ट के जरीए प्यार के लिए खूबसूरत शब्द लिखे उन्होंने लिखा इश्वर की तरफ से गाइडेंस, चारू तरफ प्रेम से घिरा हुआ, कृत्ते गिता में जीना, आनंद का अनुभव करना नताशा के इस पोस्ट से फैंस को महसूस हो रहा है कि वो प्यार में है और यही कारण है कि वो ऐसे पोस्ट कर रही है रिपोर्ट्स के बाने तो नताशा इंदिनों सर्विया में बेटे के साथ समय बिता रही है हार्दिक और नताशा के तलाग के बाद कपल का बेटा अपनी बाद नताशा के साथ रहता है जिसने हार्दिक पांडिया की टेंशन को बढ़ा दिया है यहाली में पांडिया और अननिया को लेकर ही काफी रूमर्स फैले हुए खबरों के बाने तो अनन्य तंबानी और अधिका मर्चंट की शादी में पांडिया और अनन्या का डांस वीडियो हर तरफ चा गया है जहां दोनों ने मिलकर डांस फ्लोर पर धमाल मचा था दोनों ऐसे लग रहे थे जैसे वो वास्ता में एक दूसरे की कमपणी को इंजॉय कर रहे हैं क्योंकि बारातियों के तोर पर उनकी भावनाय पूरी तरह से मेल खा रही थी जिस पर कुछ फैंस ने कहा है कि दोनों एक साथ अच्छे लगते हैं दूसरों का दावा है कि वो एक दूसरे के टूटे हुए दिल को संभाल रहे हैं एक और यूजर ने कहा कि अनन्या ने पांडिया को ठीक कर दिया है और दोनों बहुत अच्छे लग रहे हैं एक और यूजर ने लिखा इमानदारी से कहूं तो वो एक साथ बहुत अच्छे लगते हैं जबकि एक फैन ने लिखा दो टूटे दिल मिल रहे हैं इन कमेंट्स के बाद ऐसा कहा जाने लगा कि पांडिया अनन्या एक दूसरे के काफी करीब आए हैं लेकिन ऐसा नहीं हुआ क्योंकि अनन्या की लाइफ में कोई और है इसका खुलासा था हुआ जब पता लगा कि इन दिनों पूर मॉडल वॉकर ब्लैंको को वो डेट कर रही है रिपोर्ट के मदाबिक अनन्या ने वॉकर को अपने पार्टनर के तौर पर सबसे इंटर्यूस करवाय था वो वॉकर के साथ अपनी नस्दीकिया छुपा भी नहीं रही सूत्रों के माने तो दोनों ने शादी में कई रोमैंटिक गानों पर बिंदाज जांस किया था हाला कि दोनों के रिलेशन्शिप ऑफिशिल करने में अभी वाक्त है एक और जहां अननिया के साथ रिष्टों को लेकर खबरे हैं तो वह दूसरी और पांडिया को लेकर भी खबरे सामनी आए दरसल जब हार्दिक दताशा का तलाक हुआ था तब एक मिस्ट्री गर्ल संग हार्दिक की फोटो सामनी आई थी जिसका नाम प्राची सोलंकी था जो कि एक डिजिटल क्रियेटर और मेकप आटिस्ट है उन्होंने समय अपने इंस्टागराम अकाउंट पर हार्दिक के साथ तस्वीरे शेयर की और इसे फैन गर्ल मोमेंट बताया प्राची ने लिखा था क्या कोई मुझे पिंच कर सकता है हार्दिक इतना लिविंग बनने के लिए धन्यवाद इस पोस्ट के बाद रियक्शन की बाढ़ आ गई थी हाला कि अब खबरे हैं कि हार्दिक इन दिनों प्राची के साथ समय बिता रहे हैं